नहीं वहाँ तो दिखा रहा था नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड ना?
हाँ नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड दिख रहा था वही बोल रहा हूँ मैं आपको।
तो अभी तो और कम हो
मैनेजर से बात करके नाइन थाउजेंड तक दिला सकता हूँ मैं।
दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले मैंने Cashify के वेबसाइट में एक फ़ोन सेल किया था और मुझे जो कोटेशन मिली थी उससे ऑब्वियसली मुझे बहुत कम प्राइस दिखाए जा रहे थे, जो फाइनल रिकैलकुलेटेड वैल्यू थे। तो किस तरीके से ये लोग फ़ोन का प्राइस को चेक करते हैं, क्या-क्या चीज़ें चेक होती है इंटरनली एक्सटर्नली, आप किस तरीके से फ़ोन को सेल कर सकते हैं, किस तरीके से आपके साथ फ्रॉड ना हो, सब कुछ हम आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। बस वीडियो को लाइक कर देना यार, प्यार दिखाना। तो देखो यार, मैंने कुछ दिन पहले ना Samsung Galaxy F thirty four five G को फ्लिपकार्ट के वेबसाइट से बाय किया था 11 अगस्त 2023 को। और जब मैं ये जो Cashify के वेबसाइट में सेल करना चाहता था उस दिन था 20 फरवरी 2024। तो यहाँ पर जब मैंने सारे चीज़ों को सेलेक्ट किया तो यहाँ पर से ना मुझे जो कोटेशन मिला था वो था 9870 रुपीज़, क्योंकि मेरा फ़ोन 6 महीने से थोड़ा सा ज़्यादा हो चुका था। अब ये प्राइस मेरे हिसाब से ठीक ठाक था, तो मैंने सोचा चलो इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, आगे प्रोसेस कर लेते हैं। जब बंदा आया, अब जब चीज़ों को चेक किया, उसके बाद जो मुझे वैल्यू फाइनली दिखा रहा था वो लगभग 1500-1600 रुपये के आसपास कम दिखा रहा था। अब मैंने सोचा यार ऐसा क्यों, तो उस वक्त तो मैंने कुछ खास ज़्यादा उसको बोला नहीं, लेकिन उन्होंने बोला कि चलो इसको नेगोशिएट करते हैं, आपको हज़ार रुपये और ज़्यादा दे देंगे लेकिन पूरा पैसा नहीं देंगे। अब मैं वहाँ पर ज़्यादा कुछ बोला नहीं, मैंने उनको डिनाई कर दिया और उसके बाद ये फ़ोन को नहीं दिया। बट क्या-क्या चीज़ें हुई जब मैं ये वीडियो को पूरा शूट किया था, मैं जब एक एक चीज़ को बारीकी से देखा तो मैंने दो फ्लॉ देखा जो कि उन्होंने किया था वहाँ पर, और मैंने उस चीज़ को ध्यान नहीं दिया था। और ये गलती कहीं ना कहीं आपके साथ भी होगा और उसके बाद ना आपका वैल्यू कम दिखाया जाएगा। तो देखो यार, एकदम स्टार्ट से स्टार्ट करता हूँ। जनरली अगर आप कोई भी फ़ोन यूज़ करते हैं तो थोड़ा मोड़ा भी अगर स्क्रैच है तो उसको आपको देखना है, और इंटरनल लेवल पे क्या फंक्शनैलिटी है फ़ोन के अंदर, तो उसके लिए आप इनका खुद का Cashify का जो डायग्नोस्टिक वाला ऐप होता है उसको भी डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। सब कुछ वहाँ से आपको पता चल जाता है, कोई भी फ्लॉ रहेगा तो वो आपको दिखा दिया जाएगा। मेरे सैमसंग के फ़ोन में इन्होंने star hash zero star hash press किया था, तो बहुत सारे फंक्शनैलिटी वहाँ से इन्होंने चेक कर लिया था स्टार्ट में ही। तो बेसिकली आपके फ़ोन का पूरा स्क्रीन चेक होता है, red green and blue colour के जो लाइट्स होते हैं उससे पता चल जाता है। इसके अलावा डिस्टॉर्शन, स्पीकर का टेस्ट, फंक्शनैलिटी, बटन और टच, ये सब सब कुछ काम कर रहा है या फिर नहीं, सब कुछ ये लोग फंक्शनैलिटी वाइज चेक कर लेते हैं। और बाहर से भी फ़ोन का पूरा इंस्पेक्शन करते हैं, कहीं से भी एक छोटा मोटा भी डेंट, क्रैक या स्क्रैच दिखा तो भाई आपके पैसे बहुत ज़्यादा काट लिए जाएंगे। अब ये चीज़ आप कैसे यहाँ पर से चेक करोगे, तो उसके लिए ना मैं आपको ले चलता हूँ Cashify के वेबसाइट पे। हालांकि आपकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहूँगा ये वीडियो बिल्कुल स्पॉन्सर्ड नहीं है, जो भी चीज़ है मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो देखो यार, यहाँ पर आप Cashify के वेबसाइट पे आओगे तो आप लॉगिन कर लेना, मैं यहाँ पर से ऑलरेडी लॉगिन कर रखा हूँ। तो यहाँ पर ना आप देख सकते हो ऊपर की तरफ से सेल कर सकते हो फोन को, या यहाँ पर भी क्लिक करके सेल कर सकते हैं। अब देखो ये काम आप अपने फोन से भी कर सकते हैं, बहुत सिंपल सा यूआई है। तो यहाँ पर से आपको क्लिक करना है सेल फोन के अंदर। अब यहाँ पर से आपको जो भी फोन सेल करना है, मेरे केस में था सैमसंग का यहाँ पर से जो गैलेक्सी F thirty four five G था, वो यहाँ पर था, तो ये मैंने सेलेक्ट किया। अब देखो जिस दिन मैं बेच रहा था उस दिन प्राइस थोड़े डिफरेंट थे, आज थोड़ा डिफरेंट होगा डेफिनेटली। तो ये छः एक सौ अट्ठाईस वेरिएंट था मेरे पास, मैंने यहाँ पर से सेलेक्ट किया। आप देख सकते हैं मुझे बताया जा रहा है कि जो गेट अप टू है वो नौ हज़ार बीस रुपये तक मुझे मिल सकता है। तो मैंने यहाँ पर से गेट एग्जैक्ट वैल्यू पे क्लिक किया। अब यहाँ पर से बोलेगा कि आपको ना सही सही आंसर देना है ताकि आपके फ़ोन का प्राइस ये लोग डिसाइड कर पाए। तो जो मैक्सिमम प्राइस है वो पहले दिखा दिया गया, बट अब इंटरनली चेक होगा कि क्या आपका फ़ोन कॉल करने के लिए ये सब के लिए रिसीव कर सकता है। तो यस मैंने क्लिक किया, स्क्रीन कर रहा है काम सही से या फिर नहीं, यस मैंने क्लिक किया। अगर आपका नहीं कर रहा है तो आप नो कर सकते हैं, अदरवाइज यस कर लो। Is your phone screen original, तो जी हाँ मैंने कोई भी चेंजेस नहीं कराया है। मैन्युफैक्चरिंग वारंटी है या फिर नहीं वो भी सेलेक्ट करना होता है, और जो यहाँ पर से I M E I bill ये सब है वो आपके पास है या फिर नहीं वो सेलेक्ट कर लो। तो ये बेसिक चीज़ों को आप सेलेक्ट करोगे, उसके बाद कंटिन्यू करोगे तो यहाँ पर से ना फ़ोन के स्क्रीन का किस तरीके से यहाँ पर से स्क्रैच है नहीं है वो सब चीज़ आपसे पूछा जाता है। यहाँ पर से मेरे वाले फ़ोन में ना कोई भी प्रॉब्लम नहीं था तो मैं यहाँ पर से ना कंटिन्यू कर रहा हूँ। अगर आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम है तो वहाँ पर से आप चेक कर सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये लोग फ़ोन के प्राइस को घटा देते हैं। कंटिन्यू पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर से ना फंक्शनैलिटी एंड फिजिकल प्रॉब्लम्स की बात की जाएगी, like front camera, back camera, volume button, ये सब जो काम कर रहा है या फिर नहीं। तो जो मैंने ऐप आपको सजेस्ट किया था उसको भी आप डाउनलोड करके चेक करोगे तो आपको आइडिया मिलेगा। मेरे केस में कोई भी प्रॉब्लम नहीं था तो मैंने यहाँ पर से कंटिन्यू पे क्लिक किया। अब लास्टली आपसे पूछा जाएगा do you have the following, like आपके पास ओरिजिनल चार्जर है डिवाइस का या फिर नहीं, अब बॉक्स का जो I M E I है वो आपके पास एग्जैक्ट सेम है या फिर नहीं। अब देखो सैमसंग का ये जो गैलेक्सी एफ थर्टी फोर फाइव जी था उसमें कोई भी यहाँ पर चार्जर नहीं था भाई। तो अब यहाँ पर से कैसे सेलेक्ट करें, तो मैंने इसको दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ पर से आगे बढ़ गया था। तो यहाँ पर से ये अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि सात हज़ार नौ सौ अस्सी रुपया दिखाया जा रहा है। तो अभी कहाँ नौ हज़ार बीस रुपया दिखाया जा रहा था, बट इसका प्राइस अभी कम हो गया है। इसको हम रिकैलकुलेट करते हैं, सब चीज़ों को यहाँ पर से दोबारा से सेलेक्ट करते हैं सही सही जो मैंने किया था दोस्तों। और अभी फिलहाल मोबाइल का जो एज है वो अगर मैं बिलो थ्री मंथ्स डालूंगा तब जाकर के मुझे जो वो एग्जैक्ट वैल्यू दिखाया जा रहा था ना वो दिखाया जाएगा। लेकिन जैसे जैसे ये टाइम बढ़ता जाएगा प्राइस उसके उसी के अकॉर्डिंग कम होते जाएंगे। अब एक बार दोबारा से रिकैलकुलेट करते हैं। इस बार भी मैं सब कुछ सेम रखता हूँ। अगर मैं चार्जर यहाँ पर से अनचेक कर देता हूँ और तीन महीने के हिसाब से चेक करूंगा तो आप देख सकते हैं चार सौ रुपये का यहाँ पर से या जो लॉस है वो ऑलरेडी बुक हो चुका है। अब इसी तरीके से दोस्तों आप बार बार रिकैलकुलेट कर सकते हो, ऑब्वियसली जो आपके फ़ोन का कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग। लाइक यहाँ पर से अगर मैं स्क्रैचेस के हिसाब से देखूंगा, अब उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर से ना जो डिवाइस का बॉडी है वो किस तरीके के डिफेक्ट में आता है, एक दो स्क्रैच है, ज़्यादा है या फिर नहीं, वो सब आप सेलेक्ट कर सकते हैं। छोटे मोटे अगर आपके डेंट है तो वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर कोई डेंट नहीं है तो उसको सेलेक्ट कर लो। कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। कोई फिजिकल डैमेज होगा वो भी आप चाहो तो सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर आपके केस में एक्चुअल में है तो उसको आप सेलेक्ट करना भी। देखो मैं बस केवल डेंट पे सेलेक्ट किया था, जो स्क्रैचेस थे यहाँ पर से 9000 वैल्यू आया था ना स्टार्ट में। अभी आपको मैं दिखाना चाहूँगा बिलो थ्री मंथ्स में अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मतलब बहुत ज़्यादा कम वैल्यू हो गया है। तो इसी तरीके से ये वैल्यू ना डिसाइड होता है। अब आपको ना देखना ये है कि सच्चाई आपके फ़ोन में क्या है, क्या वो फिजिकली दिख रहा है या फिर नहीं।
एंड फंक्शनैलिटी जो आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर के थ्रू पता चलता है उसमें क्या प्रॉब्लम है। अगर कहीं से भी कुछ होगा यहाँ पर आप अपडेट करो, आपको प्राइस दिखा दिया जाएगा। अब देखो होता क्या है ना, मेरे वाले केस में कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं था, क्योंकि मैं जनरली फ़ोन अनबॉक्स करता हूँ, एक दो दिन टेस्ट करता हूँ, फिर रिव्यू करता हूँ, उसके बाद उसे रख देता हूँ। कोई दूसरे फ़ोन के साथ फिर कंपेयर किया तो किया, अदरवाइज फिर वो फ़ोन रखा रहता है। अब उसको अगर मैं किसी को भी बेचूंगा या फिर अगर एक्सचेंज पे डालूंगा या फिर फ़ोन को Cashify के जैसे वेबसाइट पे सेल करूंगा तो कहीं भी कोई प्रॉब्लम तो होगा ही नहीं, क्योंकि यार फ़ोन पूरी तरीके से फिजिकली फिट है और इंटरनल लेवल पे सॉफ्टवेयर से भी पूरी तरीके से फिट है। तो मुझे पैसे कहाँ पर काट दिए गए वो अगर आप मुझसे पूछोगे तो इसका भी सोल्यूशन मैं आपको देता हूँ, क्योंकि मैं जब ये फुटेज देखा ना तो मुझे लगा यार कि क्या ही चल रहा है ये। तो सबसे पहले दोस्तों फ़ोन का front, back, right side, left side, bottom side and top side का फोटोज क्लिक किया जाता है ताकि यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इसके बाद वो लोग डायग्नोस करते हैं। मेथड दो तरीके का होता है, Cashify डायग्नोस या फिर सेल्फ डायग्नोस। तो आप यहाँ पर एक चीज़ देख सकते हैं, उन्होंने सेल्फ डायग्नोस पे क्लिक किया था और उसके बाद IMEI का स्कैन किया। ऑब्वियसली मेरे फ़ोन के अंदर जो IMEI था उसको स्कैन किया एंड बॉक्स के ऊपर जो IMEI printed रहता है उसको भी स्कैन किया। कहीं पर भी कोई चेंजेस रहता तो वो पॉप होकर के आ जाता। इसके बाद बेसिक कंडीशन जो डिवाइस का होता है, लाइक सिम वन वर्किंग है या फिर नहीं, सिम टू वर्किंग है या फिर नहीं, वो सारे चेक होते हैं। इसके बाद स्क्रीन की कंडीशन को चेक किया जाता है, लाइक आपके फ़ोन में जो स्क्रीन है वो कॉपी वाला है, मतलब डुप्लीकेट है या फिर नहीं, तो येस या नो कर सकते हैं। कुछ विजिबल स्पॉट्स है तो मेरे केस में कोई भी स्पॉट्स नहीं था तो वो यहाँ पर नो स्पॉट किया। इसके अलावा is there any visible line, तो कोई भी लाइंस नहीं थे। स्क्रीन डिसकलर्ड है या फिर नहीं, वो भी यहाँ पर से चेक किया जाता है। तो ये सारे जो सॉफ्टवेयर के अंदर चेक होते हैं वही सारे चीज़ को यहाँ पर इन्होंने एंटर किया। कोई भी स्क्रैच नहीं है, is there any bubble और फिर यहाँ पर से पेंट है या फिर पील्ड ऑफ है या फिर नहीं, तो वो सब कुछ भी नहीं था, तो वो यहाँ पर से चेक किए दोस्तों। इसके अलावा डिवाइस का फिजिकल कंडीशन कैसा है वो सारा चीज़ यहाँ पर से चेक होता है, लाइक कोई स्क्रैच है, डेंट है, पैनल में कोई प्रॉब्लम है या फिर नहीं, बेंड है या फिर नहीं, वो सारे चीज़ को यहाँ पर से फिजिकली चेक करने के बाद इन्होंने यहाँ पर से सेट किया। इसके अलावा जो फंक्शनैलिटी होती है like wifi, Bluetooth, vibration, speaker का जो चेक होता है, volume, proximity sensor, charging ports, audio jack, microphone, screen touch calibration, ये सब सब कुछ का जो फंक्शनैलिटी चेक उन्होंने पहले किया था वो सारे को यहाँ पर से उन्होंने एंटर किया। इसके बाद कैमरा में भी बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं ना, तो कैमरा का HDR है, डबल कैमरा, ट्रिपल कैमरा है, तो वो सब कुछ चेक करने के बाद यहाँ पर से फिलअप किया गया था। इसके अलावा जो फ़ोन का सिक्योरिटी फीचर्स होता है like face ID, face sensor, ये सब होते हैं, वो सब चीज़ यहाँ पर से इन्होंने एंटर किया। फिंगरप्रिंट, टच, ये सब काम कर रहा है या फिर नहीं, सिम ट्रे, बैटरी का कंडीशन, पावर बटन, ये सब यहाँ पर आई क्लाउड, उसके बाद कंट्री लॉक, ये सब इन्होंने सेट किया था। और उसके बाद लास्टली इन्होंने पूछा कि do you have the following like charger and box. तो आप देख सकते हैं भाई इन्होंने यहाँ पर खुद सेलेक्ट किया फिर उसको डिससेलेक्ट कर दिया, क्योंकि जो मेरे फ़ोन था सैमसंग के केस में कोई भी चार्जर तो रहता ही नहीं है, तो इनको खुद के वेबसाइट और ऐप में ये चीज़ अपडेट करना चाहिए। तो जिस तरीके का क्वेश्चन था उसी तरीके से उन्होंने आंसर दिया तो मुझे समझ में आ गया कि 300-400 रुपया का यहाँ पर से डेफिनेटली कट होने वाला है। बट उसके बाद यहाँ पर से मतलब थोड़ा सा अच्छे से रिकॉर्डिंग नहीं हुआ, बट आप काइंड ऑफ समझ सकते हो कि is your phone under warranty, ये क्वेश्चन आ रहा है। तो उन्होंने यस के बजाय नो सेलेक्ट किया। अगर वो यस सेलेक्ट करते तो ऑब्वियसली उनसे पूछा जाता कि 0 टू 3 मंथ्स है या 3 टू 6 मंथ है, 6 टू 11 मंथ्स है या 11 मंथ के ऊपर है, बट उन्होंने नो सेलेक्ट कर दिया। तो भाई ये अगेन आउट ऑफ वारंटी हो गया। अब आउट ऑफ वारंटी फ़ोन का प्राइस ऑब्वियसली थोड़ा और डिडक्ट हो जाता है। तो जब सारा चीज़ें रिकैलकुलेट हुआ तो मैं देख पा रहा हूँ आठ हज़ार दो सौ नब्बे रुपया मुझे दिया जा रहा था। ऑल्दो उन्होंने बोला कि 9000 तक हम आपको बताएंगे या 9500 तक, क्योंकि रियलिटी ये है कि इस फ़ोन का प्राइस मुझे मिलना चाहिए था नौ हज़ार आठ सौ सत्तर रुपया। तो अगर मैं कैलकुलेट करूँ ना तो पंद्रह सौ अस्सी रुपया का मुझे एकदम लॉस वहीं पर हो गया था। तो यहाँ पर ना दो चीज़ है कि यार गलत तरीके से फ़ोन का चार्जर और वारंटी को सेलेक्ट किया गया, इस वजह से कहीं ना कहीं ये जो अमाउंट है वो निकल के आया। अब मेरे केस में ना तो कोई फ़ोन में प्रॉब्लम था इंटरनली या एक्सटर्नली, तो कहीं ना कहीं से इनको कट करना था, तो ये उनके पास बहुत अच्छा ऑप्शन था, आउट ऑफ वारंटी कर दो और आगे सेलेक्ट करके निकल जाते हैं, बंदा देखेगा नहीं और उसके बाद तो पैसे जो भी होंगे उन्नीस बीस पाँच सौ हज़ार का उनको फ़ायदा हो जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं गलत चीज़ है। तो इससे एक चीज़ तो आपको सीख मिल ही गया होगा कि आपका फ़ोन का कंडीशन कैसा भी हो, क्योंकि अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे ना तो किसी ना किसी के फ़ोन में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, तो वहाँ पर से डिडक्शन हो रहा है। तो चलो हम मानते हैं कि हम जो चीज़ देख रहे हैं एक दो स्क्रैच, हो सकता है वो बंदा चार पांच स्क्रैच उसको बोल रहा है, माइनर स्क्रैच को हो सकता है वो मेजर बोल रहा होगा, तो एटलीस्ट स्क्रैच है तो ये बात आ रही है। बट मेरे केस में ना तो स्क्रैच था, ना कोई डेंट था, ना फंक्शनैलिटी इशू थी, और इनफैक्ट बिल, बॉक्स और जो केबल और एसेसरीज थे सब कुछ मेरे पास थे। उसके बावजूद एक अलग सा तरीका यानी कि आउट ऑफ वारंटी करके इस फोन का प्राइस को रिड्यूस किया गया था। तो घुमा फिरा करके आप इस वीडियो से यही सीख लो कि भाई आपके फ़ोन का जो प्राइस कोटेड किया गया है कहीं ना कहीं उससे कम ही मिलने के 99% चांसेस रहेंगे। और ये Cashify की गलती नहीं है, कहीं ना कहीं जो बंदा आ रहा है वो चीज़ों को यहाँ पर से सेट कर रहा है और उसके हिसाब से आपको प्राइस रिकैलकुलेट करके बता रहा है। तो कहीं ना कहीं ये फॉल्ट मैं उनका कहूँगा, ना कि Cashify का। तो यही एक सबसे बड़ा फीडबैक रहेगा एक पॉजिटिव नोट पे Cashify वालों के लिए कि वेबसाइट पे प्लीज़ अपडेट करो कि कौन सा फ़ोन में चार्जर है नहीं है, ऑप्शन मत दो। जैसे आईफोन के केस में तो आप देते नहीं हो ऑप्शन, तो फिर सैमसंग के एफ थर्टी फोर में क्यों ये ऑप्शन मिला, बंदे को वहीं पे नुकसान हो गया। वेबसाइट इनका सब कुछ सही है, सब कुछ ये सही से चेक करते हैं, बट जो बंदा आता है ना, जो मिडिल मैन है, जो कहीं ना कहीं आपके फ़ोन को डायग्नोस कर रहा है, वही कहीं ना कहीं थोड़ा सा झोल करता है। अब वो क्यों करता है, कैसे करता है, वो मैं नहीं जानता हूँ इसके पीछे का रीज़न, क्योंकि जो बंदा मेरे फ़ोन को चेक कर रहा था उसको मतलब कायदे से वारंटी को सेट करना चाहिए था, सेलेक्ट करना चाहिए था, उसने नो सेलेक्ट किया तो उसके बाद ना मेरे फ़ोन का प्राइस बहुत ज़्यादा कम हो गया। तो कहीं ना कहीं ये एक गलत चीज़ है, तो Cashify को इसके लिए ना एक एक्शन ज़रूर लेना चाहिए। इसके अलावा दूसरी बात, अगर आपके फ़ोन में कोई डिफेक्ट है तो डेफिनेटली आप सेल करो, क्योंकि अगर आप किसी फ्रेंड को सेल कर रहे हो यार उनको डिफेक्टिव फ़ोन, तो फिर दिक्कत वाली बात हो जाती है ना यार, कहीं ना कहीं ट्रस्ट वाला प्रॉब्लम आ जाता है। तो वेबसाइट पे आप सेल करोगे तो जो फंक्शनैलिटी इशू रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपके फ़ोन का प्राइस को कम कर दिया जाएगा, उसके बाद आप सेल कर सकते हैं। तीसरा चीज़ आप ये कर सकते हो कि अगर आपको पैसे का मतलब ज़रूरत है, आपको कोई फ़ोन एकदम तुरंत से सेल करके नया खरीदना है, तो फिर आप डेफिनेटली इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसको ना पैसे आपको तुरंत हैंड टू हैंड मिल जाते हैं कहीं ना कहीं। तो मतलब ये दो तीन केसेस हैं जिसको आप देख सकते हैं और Cashify को भी यहाँ पर थोड़ा सा एक्शन लेना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट चीज़, कोई भी फ़ोन आप सेल कर रहे हो तो चलो वैल्यू तो मिल जाएगा, पैसे आपको मिल जाएंगे, बट Cashify ये बोलता है कि आपका जो फ़ोन है उसको अच्छे से ये लोग रीसेट करते हैं ताकि बैकअप ना हो पाए, कोई डेटा का मिसयूज़ ना कर पाए। बट आपको भी ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आपका डेटा सही से फॉर्मेट हो। तो बेसिकली इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, लेट सपोज आप कोई भी फ़ोन सेल कर रहे हैं तो इसको बैकअप ये सब ले लो आप, उसके बाद फॉर्मेट करो। फॉर्मेट करने के बाद इस फ़ोन को आप दोबारा से स्टार्ट करो और उसके बाद ना आप इसके अंदर कोई भी जंक फाइल डाल दो या इसके वीडियो को ऑन करके छोड़ दो, पूरा फुल हो जाएगा जब मेमोरी, उसके बाद आप दोबारा से रीसेट करके उनको दे सकते हैं। और कोई रिकवर भी करना चाहेगा ना तो लेटेस्ट जो डेटा आपने ऐड कर रखा है ना इसके अंदर जंक या फिर जो वीडियो रिकॉर्ड करके छोड़ दिया वही रिकवर होगा। पुराने डेटा के रिकवरी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाते हैं क्योंकि वो ऑलरेडी वाइप हो गया न्यू डेटा के साथ। तो ये चीज़ का ध्यान रखना भाई, क्योंकि डेटा आज के डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑल्दो वेबसाइट में Cashify वाले बोलते हैं कि हम अच्छे से इस चीज़ का ध्यान रखते हैं, बट स्टिल किसी पे मतलब विश्वास करने का ज़रूरत नहीं है, आप खुद से ये प्रोसेस कर लेना ताकि सेफ साइड में आप रहो। खैर अब एक बार दोबारा से मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से आप फ़ोन सेल कर सकते हैं। तो सेल फोन पे आपको क्लिक करना है, जो भी आपका मॉडल है वो आप यहाँ पर से एंटर कर दो। लाइक मेरे पास एक आईफोन 12 भी है तो उसको मैं देखता हूँ कि क्या प्राइस ये लोग लगा करके देते हैं। तो मेरे पास वन ट्वेंटी एट जी बी वाला वेरिएंट है, 33,500 दिखाया जा रहा है। गेट एग्जैक्ट वैल्यू पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर से सारे चीज़ों जो भी यहाँ पर पूछे जा रहे हैं आपको मैं यहाँ पर से दिखा दे रहा हूँ दोस्तों, जो कि आप देख सकते हो। ऑब्वियसली वारंटी खत्म हो चुका है इस फ़ोन का। यहाँ पर से कोई भी स्क्रैच नहीं है, कोई भी डेंट नहीं है, क्योंकि फ़ोन मैंने यूज़ ही नहीं किया है। Box with same I M E I number है। यहाँ पर कंटिन्यू पे मैंने क्लिक किया, आप देख सकते हैं चौबीस हज़ार के आसपास मुझे ये कोटेशन प्राइस दिखाया जा रहा है। यहाँ पर से सिंपली मुझे सेल नाउ पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर से एड्रेस सेलेक्ट करना होता है। अगर आपका खुद का पहले से एड्रेस एडेड है देख लेना, अदरवाइज आप ऐड न्यू पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर से जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे तो कुछ जो प्रोसेसिंग फ़ी ये सब है वो आपको दिखा दिया जाएगा, थोड़े मोड़े कट्स हो सकते हैं। अब उसके बाद ना आपको यहाँ पर से पिकअप डेट सेलेक्ट करना पड़ता है, तो मैं मंडे का कर लेता हूँ और अकॉर्डिंगली वो लोग कॉल करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर से ना आपसे दो तीन ऑप्शन पूछा जाएगा, पेमेंट आप कैसे लेना चाहते हैं, लाइक बैंक ट्रांसफर करना चाहते हैं यूपीआई आईडी के थ्रू, या फिर आपको ना अगर एक्स्ट्रा मतलब थोड़े मोड़े पैसे चाहिए होंगे लाइक दो तीन चार परसेंट, तो आप अमेजॉन का गिफ्ट कार्ड ले सकते हैं या फिर फ्लिपकार्ट का गिफ्ट कार्ड ले सकते हैं। एंड जिस तरीके से आपको लेना है, लाइक मैं अपने यूपीआई का यूज़ करना चाहता हूँ, एंड then फिर मैं सेल नाउ पे या फिर कंफर्म ऑर्डर पे क्लिक करूँगा तो ये मेरा पूरा प्रोसेस होकर के आ जाएगा। उसके बाद मुझे एग्जीक्यूटिव कॉल करेंगे एंड then accordingly वो सारा चीज़ प्रोसेस को फॉलो करेंगे और उसके बाद वो फ़ोन मेरे से ले लेंगे। एंड then फिर जो भी पैसे होंगे वो इंस्टेंटली मेरे बैंक अकाउंट में या यूपीआई आईडी के थ्रू या फिर अमेजॉन गिफ्ट कार्ड या फिर फ्लिपकार्ट का गिफ्ट कार्ड आपने सेलेक्ट किया है वो यहाँ पर से दिखा दिया जाएगा। बट एक्चुअल में ना ये चीज़ जो हो रहा है वेबसाइट पर आपको जो चीज़ दिखाया जाता है वो रियलिटी में कहीं ना कहीं वो चीज़ फॉलो नहीं होता है। मैं यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देखा था इस वीडियो को बनाने के बाद, तो इतना मैं कॉन्फिडेंटली बोल सकता हूँ कि जो कोटेशन आपको प्राइस दिखाया जाता है वो मैक्सिमम होता है, उससे कहीं ना कहीं कम ही आपको मिलेगा। अब कम किस केस में मिल सकता है, अगर आपके फ़ोन में एक दो स्क्रैच है आपके लिए वो एक दो स्क्रैच होगा, हो सकता है जो बंदा आएगा उसके लिए वो more than two scratches, more than five scratches हो जाएगा, तो वहाँ पर ना पैसे कट कर दिए जाएंगे। फ़ोन आपके अकॉर्डिंग, लेट सपोज ये फ़ोन यूज़ करते करते क्या होता है ना, थोड़ा सा बेंड हो जाता है, आपके अकॉर्डिंग वो सीधा दिख रहा होगा, बट अगर उसे क्लोजली देखा जाएगा या रियलिटी में हल्का फुल्का भी बेंड रहेगा, भाई सीधा सीधा पाँच सौ हज़ार रुपया का फटका आपको लग जाएगा। और अगर कोई फंक्शनैलिटी इशू रहा तो भाई उसमें तो आप कुछ कर ही नहीं सकते हैं, वो जो रियलिटी है वही आपको दिखाया जाएगा और वहां पर भी अगेन डिडक्शन हो जाएगा। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आपका जब फोन का डायग्नोस हो रहा है ना तो आप उनसे सवाल पूछो। अगर लगता है कि नहीं भाई सच में डेंट है और वो लोग निकाल रहे हैं तो ठीक है, अगर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है और वो फिर भी निकाल रहे जबरदस्ती का, then you can definitely ask a question. भाई लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, बट स्टिल मतलब क्वेश्चन पूछ सकते हो आप। लेकिन एक चीज और आपने नोटिस किया होगा, ये लोग नेगोशिएट भी करते हैं, बोलते हैं कि आप मेरे मैनेजर से बात कर लो, वो आपको थोड़े पैसे ज्यादा दे देंगे। तो मैंने इस वीडियो के जरिए आपको बताया कि आप अपने फोन को कैसे चेक कर सकते हैं इंटरनली और एक्सटर्नली, और Cashify के वेबसाइट में जाकर के सेल कर सकते हैं। साथ ही साथ जो बंदा आता है वो क्या-क्या चीज चेक करता है और किस तरीके से आप भी बच सकते हो, या ये कह लो कि आपके साथ हज़ार, पाँच सौ या दो हज़ार तक का फ्रॉड ना हो, आपको मैंने इस वीडियो में पूरा गाइड कर दिया है। अब देखो ये वीडियो पूरी तरीके से इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने बनाया था, ना ही मुझे Cashify से कोई लेना देना है, ना मैं ब्रांड को डिफेम कर रहा हूँ। मैं जो भी चीज़ें मैंने नोटिस किया भाई मैं शेयर किया हूँ, और ये एक फीडबैक भी है Cashify वालों के लिए, अगर वो ये वीडियो देख रहे हैं तो please take it as a positive note. बस इस वीडियो में इतना ही। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना और मुझे कमेंट करके बताओ आपका एक्सपीरियंस अगर कुछ रहा है या फिर नहीं। और आप मेरे फ्लिपकार्ट वाले वीडियो को भी देखो, वहाँ पर भी बहुत कुछ ऐसे हैं जो कि इंटरनली आपको मैं बताया हूँ, तो उस वीडियो को भी जरूर चेक कर लेना। बाकी चलो फिर मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.